अपने बेटे दिवाकर की हत्या करवाई है इतना ही नहीं दिवाकर की मा ने बताया कि उसके बेटे ने अपने ही पिता के खिलाफ अर्वल विधानसबाची सीट से चुनाव भी लड़ा था और ये एक पारिवारिक रंजश के तहत हुआ है जायस घटना को अंजाम दिया गया है आपको बता दे कि शुकरवार की देश शाम अर्वल और अंगबा सीना चेत्र में सुन तटीय इलाके पर रवेंद्र कुमार की बेटे दिवाकर कुमार की हत्या करती जाती है जहां बेखौफ अपरादियों के द्वारा उस पर ताबर तोड गोलिया चलाई जाती है दोनों जानकारे के मताबिक दाउद नगर थाना चेत्र के हिच्चन बिगा गाउ में कुमार गौरव अपनी बोरिंग पर फसल में पटवन करवा रहे थे शुकरवार की देरा तीन अपरादियां पहुचे और उनसे बाच्चीत की परिशा होने के बाद गौरव को बुला कर कुछ दूरी पढ़ ले गए और उसे गोली मार दी जांग में गोली मारने के बाद सीने में तीन गोली मारी गई उसकी मौत होने के बाद लाश को पुआल के धेर में छुपा कर अपरादी महां से भाग निकले गोली के आवाज सुनकर मौजूद एक यूवक ने शोर मचा कर ग्रामिनों को सूचना दी जिसके बाद घटना स्थल पर काफी भीड लग गई शनिवार के सुबा शर्फ का पोस्ट माचम कराये गया मनने वाली की मा उश्य शनन ने बताया कि उनके पती पूर्व विधायक रवेंद्र सिंग ने हत्या की वारदात को अंजाम दिलवाया है उनके दो बेटे हैं जिन में से कुमार गौरफ की हत्या कर दी गई है ग्रामिनों ने बताया कि शुक्रवार की देरात कुमार गौरफ खेट में पटवन कर रहे थी इसी दौरान पहुचे अपराधियों ने गोली मार कर उनके हत्या गर्दी कुमार गौरफ पूर्व में अर्वल विधायन सबा से चुनाव लड़ चुके हैं हलाकि उन्हें हार का मूँ देखना पड़ाता अत्या के पीछे चिपे कारणों का पता लगाने में पुलिस जुटी हुई है गटना स्थल से पुलिस ने खोखा भी बरामत किया है अर्वल के पूर्व विधायक रवेंदर सेंग के पुत्र कुमार गौरफ के अत्या से दर्श्रत का महौल बन गया है स्थानिय लोगों ने अस घटना पर गेरा अक्रोश रताया है पुलिस के सुरक्षा ववस्ता पर भी सवाल उठाए गए हैं लोगों ने का कि कुमार गौरफ का किसी से कोई विवाद नहीं था वो अपने पिता के साथ रहकर खेती बाड़ी सहे तन्यकारे करते थे रात में अपरादी पहुचे तो उन्होंने भागने का प्रयास नहीं किया संबवता उन्हें इस बात का अंदाजा नहीं था कि उनके हत्या हो जाएगी अपरादियों ने उनसे बात की और थोड़ी दोड़ ले जाकर उन्हें गोली मार दी बरहाल जिस गाउ में घटना को अंजाम दिया गया है उसी गाउ में राजर्द सुप्रीमो लालू प्रसाद की बेटी रोईनी आचारे का ससुराल है पूर्व विदायक रवेंद्र सिंग लालू यादफ के करीबी माने जाते हैं लालू परिवार में पैट होने के कारण उन्हें दो बार अर्वल से एक टिकेट मिला जिस पर दोनों ही बार उन्हें जीत दज की हत्या से पूर्व आरजर्दी के विदायक रवेंद्र सिंग अपने पैत्रे गाउ हिचिचन बिगा में कई दिनों से रह रहे थे इस बड़ी घटना को अंजाम रवेंद्र सिंग ने दिलवाया है ऐसा उनकी पतनी का कहना है और कहना है कि उनके बेटे की जान बुचकर हत्या करवा दी गई है वो भी किसी और ने नहीं बलकि उनके पता रवेंद्र सिंग नहीं जो कि आरजर्दी से पूर्व विधायक है अरवल से उन्हें दो बार जेटी का टिकेट मिला और दोनों ही बार उन्होंने जीत दर्ज की है ऐसमेस पूरे मामले में क्या बड़ा खुलासा होता है और कौन सी बाते निकल कर सामने आती है इस बड़े मोड के बाद वो तो देखने वाली बात होगी जो भी कुछ अपड पेश में अतना ही नमस्कार